हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है ARCHAEOLOGICAL POINT में। मैं Sohan Gupta और इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ Deccan college के बारे में। यहाँ पर जो है कि कई सारी जो है कि Diploma courses आई हुई हैं इस समय और एडमिशन नोटिस आया हुआ है, ठीक है। तो इसके बारे में मैं आपसे बहुत डिटेल में बात करने वाला हूँ, तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आपको Master में एडमिशन लेना हो या Diploma करना हो तो ये वीडियो आपके लिए ही है, ठीक है। Master में भी जो है कि यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म आया है, तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और मैं आपको बताने वाला हूँ कि एक छोटा सा बेसिक अंतर मैं आपको बताने वाला हूँ BHU और Deccan college के बारे में, क्योंकि आप लोग में से बहुत सारे लोग पूछते हैं कि BHU और Deccan college में दोनों में से कहाँ से Master करना चाहिए। देखिए, अगर आप मेरी राय मानेंगे, और ये मेरी पर्सनल राय है, ठीक है, समझ में आए तो फॉलो करिएगा वरना मत करिएगा, कि अगर आपको असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है या फिर आपको टीचिंग लाइन में जाना है तो BHU बेस्ट है। लेकिन अगर आपको आर्कियोलॉजिस्ट बनना है, ठीक है, मतलब आर्कियोलॉजिस्ट का अगर आपको माहौल चाहिए तो आपको मिल, आपको Deccan college में ज़्यादा मिलेगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि BHU में या BHU के स्टूडेंट जो है कि आर्कियोलॉजिस्ट नहीं है या नहीं बनते। BHU में एक से एक आर्कियोलॉजिस्ट है, BHU से पढ़े पढ़े हुए हैं और Deccan college से भी एक से एक प्रोफेसर हैं, तो ये कहना गलत होगा। मैं माहौल की सिर्फ बात कर रहा हूँ आपसे कि ज़्यादा माहौल किस चीज़ का है। अगर आप Deccan college में Master में एडमिशन लेते हैं तो आपको वहाँ पर डिसर्टेशन करना होता है, ठीक है, Master लेवल पर ही, मतलब ऑप्शनल रहता है, आप करिए चाहे ना करिए आपके ऊपर है। तो अगर आप करते हैं तो आपका जो मतलब एक दायरा होता है सोचने का वो थोड़ा सा बढ़ जाता है, ठीक है। प्लस थोड़ी बहुत जो है सिलेबस का भी अंतर है। Master में आप सर्च कर लीजिएगा कि जो Deccan college का सिलेबस है या जो BHU का सिलेबस है उसमें क्या अंतर है। इससे थोड़ा सा आपको आइडिया रहेगा कि क्या आपके लिए बेस्ट है। ओके, तो अभी तो एक छोटा सा मतलब मैंने आपको अंतर बताया। अब हम सीधे चलते हैं कि यहाँ पर कैसे मतलब किस किस चीज़ों में एडमिशन आया है, मतलब आप एप्लीकेशन आया है और उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कितनी सीटें कहाँ पे आई हुई हैं, ठीक है। Admission are open for the following courses for the academic year 2022-23। Point number 1 है कि Diploma course in under water archaeology, ये आपका आएगा AIC archaeology के अंडर में आएगा और 1 ईयर का है, मतलब 2 सेमेस्टर का है, इतना आपको ध्यान देना है। इनटेक कैपेसिटी मतलब कितने लोग का यहाँ पे एडमिशन होगा, 50 सीट्स है। एलिजिबिलिटी क्या है आपका, जो है कि ग्रेजुएशन होना चाहिए AIC archaeology में विथ 55%। अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी से हैं तो, अगर आप रिजर्व कैटेगरी से हैं तो आपका fifty five, sorry, fifty percent graduation में होना चाहिए AIC archaeology के साथ। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। पॉइंट नंबर जो 2 है वो देख सकते हैं, इसमें लिखा है कि Diploma course in heritage site management and scientific conservation, ठीक है। कभी-कभी कुछ पोस्ट में जो है कि ये मतलब Diploma मांगता है, तो आप देख लीजिएगा अपने अकॉर्डिंग, अगर आपको इंटरेस्ट हो तो करिएगा। ये भी आपका AIC archaeology के अंडर में आ रहा है और 2 सेमेस्टर का है, 1 ईयर का है। इनटेक कैपेसिटी 50 है और एलिजिबिलिटी सेम है। AIC archaeology आपका ग्रेजुएशन में होना चाहिए विथ 55%।
ठीक है, ओपन के लिए और 50 परसेंट रिजर्व कैटेगरी के लिए। आगे बढ़ते हैं। पॉइंट नंबर थ्री है certificate courses in archaeology of Buddhism. ठीक है, अगर आप आर्कियोलॉजी आप बुद्धिज़्म पे करना चाहते हैं सर्टिफिकेट कोर्स, तो इसके लिए जो है कि ड्यूरेशन वन ईयर है, इंटेक कैपेसिटी फिफ्टी ही है, एलिजिबिलिटी वही सेम है। ए आई सी आर्कियोलॉजी में आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए विद फिफ्टी फाइव परसेंट अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी से हैं तो, और फिफ्टी परसेंट रिजर्व। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे ये कह रहे हैं कि जो है candidate should fill the admission form online through our website. आपको इस वेबसाइट पे जाना है W W W dot D C Pune dot A C dot in पे। ओके, सेकेंड नंबर है कि the hard copy of the admission application form should reach on before tenth June two thousand twenty two. मतलब आपके पास अभी बहुत वक्त है, ये मार्च में भी नहीं आया हुआ है, अप्रैल मई जून, मतलब आपके पास काफ़ी वक्त है। ओके, और for any query please contact us academic section. आप इस पे कॉल कर सकते हैं अगर आपको किसी तरह कोई कन्फ्यूज़न है। Age limit not more than forty five, आपका जो है कि एज 45 के ऊपर नहीं होना चाहिए। Admission is subject to entrance test and interview, मतलब आपको एक एंट्रेंस टेस्ट से गुजरना पड़ेगा और आपको इंटरव्यू भी फेस करना पड़ेगा। इसके बाद deposit of the fee three hundred rupees, मतलब आप जो है फॉर्म अप्लाई करेंगे थ्री हंड्रेड रुपीज़ आपको डिपॉजिट करने हैं इनके बैंक में, और अकाउंट नंबर ये है, अकाउंट नेम है Deccan college डीम्ड यूनिवर्सिटी, ठीक है, बैंक नेम है central bank of India, Yerwada branch जो भी है, ठीक है, I F S C code यहाँ पे है। इसके बात करते हैं कि एडमिशन नोटिस फॉर 2022-23, ठीक है, यहाँ Master के लिए आपको ऑफर मतलब किया गया है कि admission are open for the following courses for the academic year 2022-23। A में master of arts duration two year, ठीक है, फोर सेमेस्टर, मतलब दो साल का चार सेमेस्टर आपको जो है कि यहाँ करने होंगे अगर आप यहाँ से एम ए करना चाहते हैं तो, ठीक है। सब्जेक्ट क्या है, ए आई सी आर्कियोलॉजी है, लिंग्विस्टिक्स है, संस्कृत एंड लेक्सिकोग्राफी है। तो अगर आप इन इन सब में अगर आप जो है कि लेना चाहते हैं एडमिशन तो intake capacity sixty seats for each subject, मतलब अगर आप ए आई सी आर्कियोलॉजी में लेना चाहते हैं तो यहाँ पे भी सिक्सटी सीट्स है, ठीक है, मतलब साठ, और लिंग्विस्टिक्स में भी जो है कि साठ सीटें हैं, संस्कृत एंड लेक्सिकोग्राफी में भी जो है साठ सीटें मौजूद है, आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। तो एम ए में एडमिशन लेने के लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया उसको हम लोग देख लेते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि अगर आप ए आई सी आर्कियोलॉजी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहाँ पे कह रहे हैं कि एनी ग्रेजुएशन, मतलब आपका ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट में हो, आप जो है कि एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। अगर आप लिंग्विस्टिक्स में लेना चाहते हैं Master में तो आपका ग्रेजुएशन किसी भी फील्ड में हो, आप जो है कि लिंग्विस्टिक्स से ग्रेजुएशन कर सकते हैं। और अगर आप संस्कृत एंड लेक्सिकोग्राफी में अगर एडमिशन लेना चाहते हैं Master में, तो उसके लिए आपका बीए में BA with Sanskrit Or any discipline with the Sanskrit as subsidiary subject. इसका मतलब ये है कि आप जो है कि किसी भी सब्जेक्ट से आते हो मगर उसमें आपका संस्कृत होना चाहिए, इतना आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया काफ़ी अच्छा है आपके लिए कि आपका ग्रेजुएशन किसी में भी हो, अगर आप जो है कि Master करना चाहते हैं आर्कियोलॉजी में तो आप कर सकते हैं, जबकि बी एच यू में ऐसा नहीं है। बी एच यू में अगर आप चाहते हैं एडमिशन लेना तो आपका ग्रेजुएशन आर्कियोलॉजी में ही होना चाहिए, ये बात समझ रहे हैं आप। तो आप इतना देख लीजिएगा, यहाँ से Master आप कर सकते हैं। आगे क्या है, candidate should fill the admission form online through our website, same condition है। और the hard copy for the admission application form should reach before, मतलब 10 जून के पहले आपको इनको हार्ड कॉपी अपना सेंड कर देना है एडमिशन का फॉर्म। तो आप यहीं फिल करके आपको हार्ड कॉपी इनको सेंड करना है। Academic section with other education document, आप वहाँ पे जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया था यहाँ पे भी लिखा गया कि for any query please contact us academic section. आप इस पर जो है कि बात कर सकते हैं अगर आपको किस तरह कोई क्वेरी करना, क्वेरी या क्वेश्चन है, you can ask here, right. और डिपॉजिट फी 300 रुपीज़ आपके लगेंगे और अकाउंट नंबर ये है और ये बैंक का नाम है, ये आपका I F S C code है। तो इतनी चीज़ें मतलब हो गई, राइट। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपके काम की चीज़ होगी, ठीक है। और ऐसे वीडियो के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। And thanks for watching, see you next video, take care.